यहां पर मैं आप लोगों से काफी इंटरेस्टिंग बात करने वाला हूं। एक साइड में तो लोग आप लोगों को जानते हैं, एक साइड में आप लोगों को अंडरस्टैंड करते हैं, तो आप लोगों के हिसाब से कौन सा सही है, जानना या फिर अंडरस्टैंड करना? नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए, उसके बाद में मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करता हूं। आप लोग अपनी राय लिखिए, उसके बाद में चीजों को समझिएगा। देखिए, जानने वाले आप लोगों को हजारों लाखों लोग मिल जाएंगे, पर लेकिन जो आप लोग को अंडरस्टैंड करते हैं वो बहुत कम होंगे, इक्का दुक्का कोई लोग होगा जो आप लोगों को प्रॉपर वे में अंडरस्टैंड करता है। इसीलिए बोलते हैं कि जब भी किसी पर्सन के साथ में आप लोगों को दोस्ती करनी है, कम से कम वो आप लोगों को अंडरस्टैंड करता हो, आप लोगों की आंखों के पीछे जो नमी है आप लोगों के बोलने से पहले समझ जाता हो। तो ऐसा पर्सन जो आप लोगों को ढंग से अंडरस्टैंड करे बड़ी ही रेयरली लाइफ में मिलता है। तो इसलिए इंसान को जो अंडरस्टैंड करने वाला पर्सन है उसके साथ में कभी भी अपनी लाइफ में एक तरीके से अपनी दोस्ती बिगाड़नी नहीं चाहिए। कोशिश करनी चाहिए कि थोड़ी बहुत जो नोकझोंक हो जाए उनको सुधार लिया जाए, क्योंकि जानने वाले हजारों मिल जाएंगे, हजारों फेसबुक पर आप लोगों को दोस्त मिल जाते हैं, पर लेकिन क्या वो आप लोगों को रियली में जानते हैं? आप लोग कुछ पोस्ट करते हो, बस लाइक करते हैं, निकल लेते हैं। उनको पता है कि आप रियलिटी आप लोगों की लाइफ में चल क्या रहा है, आप लोगों को प्रॉब्लम है तो क्या वो आप लोगों की हेल्प कर सकते हैं? रेयरली कोई एक आधा उनमें से निकलकर सामने आएगा। अगर आज के डेट में किसी को हेल्प करने की जरूरत पड़ जाए तो आप लोग पूछेगा आप लोगों के फेसबुक फ्रेंड में से कितने आप लोगों की हेल्प करने आएंगे, तो ये काफी रेयरली होता है। पर लेकिन जो आप लोगों के रियलिटी में अंडरस्टैंड करने वाले फ्रेंड है वो जान तक देने के लिए तैयार हो जाते हैं आप लोगों के लिए। तो इसलिए इंसान को हमेशा उसके ऊपर साथ में ज्यादा फोकस रखना चाहिए जो उसको अंडरस्टैंड करता है। इसीलिए कहते हैं कि दोस्त एक बनाओ, पर वो भी ऐसा होना चाहिए कि आपके लिए जान तक दे दे, तो यही सही है। क्योंकि इस तरीके से हजारों दोस्त आप लोग रखोगे पर प्रॉब्लम पड़ने पर वो सारे भाग जाएंगे, तो वो किसी भी काम के नहीं है। तो ये चीजें आप लोगों को समझना ज्यादा जरूरी है। प्रोडक्टिव लाइफ में अपने पास में प्रोडक्टिव लोग रखो जो कि आप लोगों को अंडरस्टैंड भी करते हो और आप लोगों को आप लोगों के बुरे वक्त में सपोर्ट करते हो, आप लोगों के डिसीजन लेने में आप लोगों की हेल्प भी करते हो। तो ऐसे लोग आप लोगों को बहुत ज्यादा फायदा पहुंचाएंगे और आप भी उनके लिए एक अच्छा फायदे का रीजन बनोगे लाइफ में। आज का जो आप लोगों का मैप बेस्ड क्वेश्चन है यह है विनय लेक, जाकर मैप में निहारेगा कहां पर लोकेटेड है, किस कंट्री के अंदर, कौन से कॉन्टिनेंट में, फिर इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। आज आप लोगों का मैप बेस्ड क्वेश्चन डिस्कस करूंगा जो लास्ट वीडियो में आप लोगों से पूछा गया था। बाकी काफी कुछ शानदार डिस्कस करने के लिए आज के the Hindu newspaper में। तो आइए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले हम लोग यहां पर एक मिनट के अंदर अंदर यहां पर नजर डालते हैं कोरोना वायरस के केसेस पर। ऑल ओवर वर्ल्ड में 3.8 मिलियन केस यानी कि 38 लाख केस यहां पर कोरोना वायरस के हो चुके हैं। लगभग 2,64,000 के करीब जो लोगों की अब तक डेथ हो चुकी है और लगभग यहां पर 13 लाख यानी कि यहां पर देख सकते हैं आप लोग ये 13 लाख होने वाला है। ये वो खुशनसीब लोग हैं जो यहां से रिकवर होकर आ चुके हैं। लगभग जितने लोग रिकवर होकर आ चुके हैं उतने ही आज के डेट में USA के अंदर केस आ चुके हैं। तो ये काफी बड़ी संख्या है यहां पर ऑल ओवर वर्ल्ड में। और यहां पर इसी के साथ में 74,000 के करीब लोगों की जान जा चुकी है अकेले USA USA के अंदर। बाकी दूसरे नंबर पर यहां पर आप पहुंच गए हैं UK, जो कि यहां पर कई यहां पर काफी पीछे हुआ करता था, अब यहां पर UK जो है वो दूसरे नंबर पर आ गया है और इटली जो है वो तीसरे नंबर पर आ गया है, जो कि यहां पर एक टाइम पर सबसे आगे इटली चला था जान जाने के मामले में। और स्पेन जो है वो यहां पर आप लोग देखते हैं वो चौथे नंबर पर है। और बाकी का आप लोग देखिए यहां पर ये फ्रांस भी हो गया, ये भी इसके पास में है। जर्मनी, रसिया, तुर्की, Brazil, Iran, China, Canada, Peru, ये सारे हमसे ऊपर है। फिर हमारी कंट्री का नंबर आ जाते हैं। तो हमारी कंट्री में पचास हजार का आंकड़ा क्रॉस कर चुके हैं हमारी कंट्री, आप लोग समझ सकते हैं यहाँ पर। तो ये आंकड़ा हमारी कंट्री का है, यहाँ पर बावन हजार नौ सौ सतासी केस हमारी कंट्री में आ चुके हैं, जिसमें से एक हजार सात सौ जो पिचासी लोग हैं उनकी जान अब तक जा चुकी है। टोटल सबसे टॉप पर महाराष्ट्र चल रहा है, सोलह हजार क्रॉस यहां पर कर चुका है ये यहां पर केस के मामले में, और डेथ लगभग छह डेथ लगभग छह सौ इक्यावन के करीब हो चुकी है। बाकी यहाँ पर जो गुजरात, दिल्ली, ये सारे एरिया आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो ये हमारी कंट्री की कंडीशन है। तो इसके बारे में एक हल्का सा एनालिसिस, एक आइडिया आप लोगों को होना चाहिए। ध्यान रखिएगा, जब से लॉकडाउन खुला है ज्यादा से ज्यादा लोग जो है वो इन्फेक्टेड हो रहे हैं, तो आप लोगों को अपना ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये कोशिश कीजिएगा अच्छे से। आइए अब आज के आर्टिकल के ऊपर नजर डालते हैं। अगर कोई भी आप लोगों को लगता है कि लेक्चर की पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, नीचे लिंक मिल जाएगा, सारी पीडीएफ एक जगह इकट्ठी आप लोगों को मिल जाती है। और मेरे साथ में फेसबुक पर भी आप लोग कनेक्ट रह सकते हैं, वहां पर भी कई सारी चीजें शेयर की जाती हैं। तो आइए डिस्कशन देखते हैं क्या क्या हम लोग को डिस्कस करना है। देखिए सबसे बड़ी बात तो ये, सारे जो भी आर्टिकल्स आते हैं वो कोविड नाइन्टीन को ध्यान में रखते हुए आते हैं। तो एक एक फैमिली मेंबर यहाँ पर ये बोल रहे थे कि सर डेली बोलते हो शानदार आर्टिकल डिस्कस करना है, पर लेकिन सारा कोविड नाइन्टीन के बारे में डिस्कस कर दो। देखिए एक्चुअली बैकग्राउंड कोविड नाइन्टीन है, पर लेकिन नई नई इन्फॉर्मेशन आप लोगों को जानने को मिलती है, नई नई चीजें आप लोगों को बताई जाती है, तो एक तरीके से अपडेट आप लोग हो रहे हैं। अब जब वर्ल्ड में कोई इकोनॉमिक काम नहीं कर रहे हैं आज के डेट में, सारी चीजें ठप पड़ी हैं, ना कोई फैक्ट्री काम कर रही है, ना कोई कंपनी काम कर रही है, इसी के साथ में ना कोई इंस्टीट्यूशन काम कर रहे हैं, वो भी बस इक्का दुक्का ले देकर मतलब थोड़ा थोड़ा काम चल रहा है। तो ऐसे टाइम पर आप लोग क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्या news बनेगी? गवर्नमेंट भी उसी को टैकल करने में लगी है। अलग अलग कंट्री से news आ रही है कि किस किस कंट्री ने अभी दवाई बनाने की अपनी जो बेसिकली मुहिम है वो काफी अच्छी पोजिशन पर ले, ले जा चुके हैं, उसको बोल रहे हैं कि दवाई लगभग बना ही ली है। तो यही तो सारी खबर आएंगी निकल के कि इकोनॉमी डाउन हो रही है, माइग्रेंट वर्कर यहाँ पर जा रहे हैं, हम लोग को उनकी हेल्प करनी है, तो वही सारी news है आज भी। पर लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो कि मैं अलग से आप लोगों को बताऊंगा, आप लोग के एग्जाम के लिए जो फायदा पहुंचा सकते हैं। और आंसर राइटिंग डेली आप लोग करते हैं वो आप लोगों को नहीं छोड़नी है। बहुत अच्छे से कई सारे बच्चे बहुत प्यारा आंसर लिख रहे हैं, कॉन्टिन्यूसली बहुत ज्यादा इंप्रूव भी आप लोगों ने कर लिया जब से आप लोग आंसर लिख रहे हैं, ये खुद ने आप लोगों ने फील किया, मैंने आप लोगों को बता रहा हूं। और जैसे कि एग्जाम पोस्टपोन हो रहे हैं उसके चलते तो आप लोगों को और भी ज्यादा सतर्क होना चाहिए, क्योंकि आगे जो है पोस्ट कमाने वाली है, कॉम्पिटिशन और ज्यादा बढ़ने वाला है। लोग जो है एक तरीके से बैठे हैं, किसी न किसी तरीके से कोई पोस्ट निकल कर आए, सब जी जान लगाकर अपनी पढ़ाई कर रहे हैं जो भी घर पर है, तो आप लोगों को पीछे नहीं रहना है किसी भी तरीके से, ठीक है।
तो सारे आर्टिकल उसी से रिलेटेड है। वहां पर एक दो आर्टिकल यहां पर, जैसे कि ये वाला आर्टिकल हो गया और ये वाला आर्टिकल हो गया, ये यहां पर कुछ तो USA के बारे में बात कर रहे हैं और कुछ और चीजें आप लोगों को यहां पर जानने को मिलने वाली है। यहां पर बोला जा रहा है कि आज के टाइम पे जैसी सिचुएशन बन गई है तो इंडिया काफी बड़ा रोल प्ले कर सकती है यहां पर, इसके बारे में थोड़ा सा जानेंगे। इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट आप लोगों को यहां पर पता होगा इसके बारे में। माइग्रेंट वर्कर जो बाहर की कंट्री से लाए जा रहे हैं उसके बारे में बात की जा रही है, देखेंगे। इकोनॉमी में बॉन्ड के बारे में बात की जा रही है, यहां पर भी बोला जा रहा है कि किस तरीके से चीजों को निकाला जा सकता है। तो यही सारी चीजें घुमा फिराकर कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड ही, ठीक है। तो इसके ऊपर हम लोग नजर डालेंगे। ये यहां पर आज का कार्टून काफी इंटरेस्टिंग है, आपको हंसी आएगी सुनकर, मुझे भी काफी हंसी आई इसको पढ़कर। और डेटा पॉइंट है, देखिए डेटा पॉइंट जो होता है वो हम लोग नॉर्मली इसी में डिस्कस कर लेते हैं, वही सारी चीजें यहाँ पर दिखा रखी है, कौन से उसमें कितने केस आ रहे हैं, कौन रिकवर कर रहे हैं, तो ये चीजें हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। नॉर्मली वहां पर अलग अलग डेटा पॉइंट आता था, पर जब से कोविड नाइन्टीन चल रहा है तब से उनको डेटा कहां से मिलेगा, यही तो डेटा है सब जगह, तो इसलिए इसके बारे में थोड़ा ध्यान रखिएगा। काफी इंपॉर्टेंट बात बोली गई है, नारायण मूर्ति जी के द्वारा बोला गया कि इंडिया को आने वाले लगभग दो से तीन सालों में साठ-साठ घंटे काम करना पड़ेगा एक वीक के अंदर में, तब जाकर सिचुएशन जो है वो नॉर्मलाइज होने वाली है। यानी कि हर हफ्ते साठ घंटे मिनिमम काम करके हमारी इकोनॉमी जो है वो पैटर्न में आ पाएगी, तभी हम लोग चीजों को नॉर्मलाइज करेंगे। इसमें अगर संडे की छुट्टी रखे तो इनके द्वारा बोला गया है कि लगभग दस घंटे हर दिन काम करना पड़ेगा। नॉर्मली आप लोगों ने देखा कि आठ घंटे की जॉब होती है, तो यहां पर बोला गया कि दस घंटे लगभग दो से तीन साल काम करना पड़ेगा, दो दो घंटे बढ़ाकर, तब जाकर जो इंडिया जो है वो पैटर्न में आएगी। तो यहां पर जो लोग हैं वो काफी अच्छी बातें बोल रहे हैं, बोल रहे हैं सर काम करने की प्रॉब्लम नहीं है, दस क्या आप लोग पंद्रह पंद्रह घंटे काम करा लो, पर पहले जॉब तो दो। <laughs> यानी कि अनएम्प्लॉयमेंट इतना ज्यादा बढ़ चुका है, क्राइसिस इतना ज्यादा है कि लोगों से आप लोग पंद्रह पंद्रह घंटे भी काम कराओगे ना तो पंद्रह पंद्रह घंटे भी काम करेंगे, पर लेकिन उनको आप लोग जॉब दो। सबसे बड़ी प्रॉब्लम आज के में जॉब की है, घंटों काम करने की नहीं है। तो काफी इंटरेस्टिंग लगा मुझे जो भी यहाँ पर कार्टून बनाए गए हैं। देखिए बड़ी बड़ी प्रॉब्लम का सोल्यूशन कार्टून के फॉर्म में बड़ी आसानी से समझाने की कोशिश की जाती है। तो कार्टून जो है उसको थोड़ा सा नेगेटिव तरीके से मत लिया कीजिए, काफी अच्छे होते हैं, आप लोगों को समझाने के तरीके से होते हैं, ठीक है। अब यहां पर एक क्वेश्चन है जो कि आप लोगों को अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन में क्या बोला गया, क्वेश्चन में ये बोला गया कि पेंडेमिक जैसी महामारी आज के डेट में ऑल ओवर वर्ल्ड में देखने को मिल रही है, तो यहां पर कंट्री को एक दूसरे के साथ में दुश्मनी नहीं करनी है, एक दूसरे के साथ में दोस्ती करनी है। जैसे डोनाल्ड ट्रंप साहब यहां पर और ये हैं चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग, ये आज के डेट में एक दूसरे के दुश्मन बन चुके हैं। तो बोला जा रहा है दुश्मनी से ऊपर उठो और यहां पर दोस्ती का हाथ बढ़ाओ, तो वही यहां पर एक सोल्यूशन आप लोगों के लिए अच्छा होगा। तो इसी के बारे में आप लोगों को कमेंट करना है, यानी कि मिलकर ही प्रॉब्लम के साथ में लड़ना है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। दोनों कंट्री को एक बार मैप में देख लीजिए, लोकेशन क्या है। ये है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और ये हो गया यहाँ पर चाइना और ये हो गई हमारी कंट्री। तो दोनों के साथ में आप लोग कंपेयर कीजिए, यहाँ पर ये हो गया USA और ये हो गया चाइना। तो ये जो दो कंट्री है चाइना और USA, इनके साथ में काफी लंबे समय से ट्रेड वॉर चल रही थी। ट्रेड वॉर क्या होती है? ट्रेड वॉर वो होती है जब चाइना का माल यहां पर बेचा जाता है ले जाकर, तो चाइना के माल पर USA वाले क्या लगाते हैं, टैक्स लगा देते हैं बहुत ज्यादा। इससे क्या होता है, चाइना का माल महंगा हो जाता है, तो यहां पर कोई इसको खरीदेगा नहीं। सेम काम यहां पर चाइना वाले कर रहे थे, चाइना का माल USA में, USA वाले कर रहे, चाइना वाले कर रहे थे, USA का माल चाइना में जा रहा था तो वो उसके ऊपर टैरिफ लगा दे रहे थे, तो इनका माल यहां पर महंगा हो जा रहा था, तो कोई इसको खरीदेगा नहीं यहां पर, फिर सस्ता माल लोग नॉर्मली खरीदते हैं। तो इसके चलते दोनों के बीच में ट्रेड वॉर चल रही थी। ट्रेड वॉर का बेर मेन रीजन ये था कि USA ये चाहता था कि हमारे बीच में जो ट्रेड डेफिसिट है, यानी कि USA चीजें खरीद रहा है ज्यादा, बेच नहीं रहा है, यानी कि USA एक मार्केट बन चुका है चाइना की। तो USA ये चाह रहा था कि चाइना की मार्केट न बनकर हम लोग एक्सपोर्ट करने वाले भी बने, क्योंकि जब चीजें एक्सपोर्ट होती हैं तभी लोगों को जॉब मिलती है। मान लीजिए आज के डेट में एक कंपनी है, उसमें मैं आप ये कोई कंपनी है, उसमें मान लीजिए आप लोग वहां पर काम कर रहे हैं उस कंपनी के अंदर में, अगर वो कंपनी का जो एक तरीके से व्यापार बढ़ेगा और ज्यादा लोग का एक तरीके से यहां पर काम, एक तरीके से और ज्यादा लोग यहां पर सामान खरीदेंगे और ज्यादा यहां पर इसके जो सामान मार्केट में बेचे जाएंगे, तो ये कंपनी क्या करेगी, अपना बेस बढ़ा देगी और ज्यादा लोगों को हायर करेगी। मान लीजिए आप लोग यहां पर काम करते हैं, आप लोग मुझे बोलो कि सर आप भी आप आओ यहां पर काम करो, जॉब मिल रही है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होगा, यहां पर सब मिलकर और ज्यादा काम करेंगे। कल को ये और ज्यादा बेस बढ़ाएगी तो मैं दो चार अपने दोस्तों को बोलूंगा कि आ जाओ यार जॉब मिल रही है अच्छे से, तो आओ जॉब कर लेते हैं। तो यहां पर फ्रीक्वेंटली लोगों को जॉब भी मिलना स्टार्ट हो जाती है। पर लेकिन उसके चलते क्या होगा, मार्केट में डिमांड होगी, तभी तो यहां का प्रोडक्ट यहां पर जाएगा और तभी तो ये और ज्यादा अपने बेस को बढ़ाएंगे। पर लेकिन इसका अपोजिट हो रहा है। इसका अपोजिट क्या हो रहा है, अब बिल्कुल यहां पर जो ये बेस जो बढ़ा रहे थे वो सारे ठप पड़े हैं, एक तरीके से शटडाउन पड़े हैं। जो लोगों को जॉब मिल चुकी थी वो भी आज के डेट में उनको भी जॉब से निकाला जा रहा है, क्योंकि काम कोई हो ही नहीं रहा है, तो वहां पर जॉब पर रखकर क्या करेंगे, फ्री में सैलरी क्यों दी जाए उनको। तो ये सिचुएशन यहां पर देखने को आज के डेट में मिल रही है। अभी यहां पर ट्रेड वॉर चल रही थी चाइना और USA के बीच में, पर लेकिन कोरोना वायरस के आउटब्रेक ने, यानी कि जब से कोरोना वायरस यहां पर निकलकर सामने आए तब से और ज्यादा कंडीशन बिगाड़ दी है दोनों कंट्री के बीच में। क्यों? क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप सीधा सीधा बोलते हैं इसको चाइनीज वायरस, सीधा सीधा जैसे ही चाइनीज वायरस बोलते हैं चाइना वाले चिढ़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि चाइना में एक एरिया है जिसका नाम है वांग, तो चाइना की वांग सिटी से निकलकर ये वायरस आया, तो इसलिए चाइनीज वायरस के नाम से जानते हैं। यहां पर प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से बन जाता है। इसी के नाम क्या क्या है आप लोगों को बता दूं। इसको वांग वायरस के नाम से भी जानते हैं, इसको चाइनीज वायरस के नाम से भी जानते हैं अकॉर्डिंग टू डोनाल्ड ट्रंप साहब। इसको स्टार्टिंग में नोवल कोरोना वायरस के नाम से भी इसको जाना गया और आज के डेट में इसको कोविड नाइनटीन के नाम से जाना जाता है। तो ये सारे इसी के नाम यहां पर आप लोगों को देखने को मिलते हैं। पर लेकिन इसको बीमारी को हम लोग ये बोल रहे हैं, नॉर्मली जो वायरस का नाम है वो अब यहां पर क्या रख दिया गया है, वो सार्स कोव टू लग दिया गया है, यानी कि एस ए आर एस, ये याद रखिएगा जरूर, सी ओ वी टू। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है यहां पर ये सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। तो ये है यहां पर कोविड नाइनटीन, यहां पर एक तरीके से कोरोना वायरस टू, टू क्यों बोला गया? क्योंकि इससे पहले वन ऑलरेडी आ चुका था। कब यहां पर? ये था दो हज़ार दो में। दो हज़ार दो में चाइना के अंदर ऑलरेडी वन इंपैक्ट डाल चुका था, जिसके चलते लगभग आठ हजार के करीब लोगों की जान गई थी और तीस कंट्री में फैला था। पर लेकिन अब ये जो सेकंड वायरस यहां पर आया, ये फैल चुका है लगभग सारी कंट्री में, कुछ कंट्रीज को छोड़कर, और बहुत सारे लोगों की जान अब तक जा चुकी है, जैसा हम लोगों ने भी डिस्कस किया। तो ये जो वायरस है ये दूसरे नंबर का वायरस है। तो चाइना से निकल कर आया तो इसका नाम चाइना चाइनीज वायरस रखा जाता है। सार्स के पैटर्न पर एक और है जो कि आप लोगों को याद रखना है, क्वेश्चन बन सकता है कंफ्यूज करने के लिए, MERS, इसको बोलते हैं मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। ये भी इसी पैटर्न पर था यहां पर, यानी कि कोरोना की कैटेगरी के फैमिली का मेंबर था। ये हो सकते हैं कि दोनों चाचा ताऊ के लड़के हों, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग याद रखिएगा, यानी कि कोरोना फैमिली के हैं। इसको बोलते हैं मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। तो ये कहां से स्टार्ट हुआ था? ये सऊदी अरेबिया से स्टार्ट हुआ था। सऊदी अरेबिया से स्टार्ट हुआ था, कब स्टार्ट हुआ था? 2012 में स्टार्ट हुआ था। तो यहां पर 2012 में इसके द्वारा लगभग ढाई हजार के करीब लोगों की जान गई थी, वो सॉरी आठ सौ अट्ठावन के करीब लोगों की जान गई थी, और जिसके चलते 27 कंट्री में लगभग ये फैला था, ठीक है। तो ये इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा, ये चीजें आप लोगों को कई बार एग्जाम में पूछ ली जाती हैं, क्योंकि इसी के पुरानी चीजें हिस्ट्री से, इसकी हिस्ट्री आप लोगों से खंगाली जा सकती है, तो याद रखिएगा। तो इसी के नाम पर डोनाल्ड ट्रंप साहब जो होते हैं इसको क्या बोलते हैं? चाइनीज वायरस के नाम से इसको पुकारते हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप साहब जो है वो पेंडेमिक तो हैंडल कर नहीं पाए, क्योंकि जैसा मैंने अभी आप लोगों को दिखाया, सबसे ज्यादा केस अगर किसी कंट्री में आज के डेट में है तो वो है USA के अंदर में, और सबसे ज्यादा जान जो गई है वो भी गई है USA के अंदर में। तो अब इंसान को आगे आने वाले टाइम में इलेक्शन लड़ रहे हैं और यहां पर उसकी वजह से जो सिचुएशन है वो काफी एक तरीके से बिगड़ चुकी है। तो वो क्या करेगा, अपने सर पर जो भी यहां पर एक तरीके से पहाड़ रखा हुआ है, यानी कि अपनी प्रॉब्लम का ठेकरा वो दूसरे के सर पर फोड़ेगा। तो चाइना के ऊपर यहां पर ठेकरा फोड़ रहा है, चाइना को अकाउंटेबल ठहराया है कि इनकी कंट्री में जो भी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है वो चाइना की वजह से है। और वो हर टाइम यही बोलते हैं कि चाइना में जो वुहान है वहां पर जो लैब है उनसे ये वायरस निकल के आया। कोई तो बोलते थे मार्केट से वायरस निकल के आया, अब यहां पर बात ये चल रही है कि लैब में जनरेट किया गया चाइना के द्वारा ये वायरस और वहां से ही निकल कर आया। तो ये बातें यहां पर बोली जाती है। इवन यहां तक पहुंच गए कि एक प्रेसिडेंट पता है क्या बोल रहा है, वो भी वर्ल्ड का सबसे ताकतवर प्रेसिडेंट, कि हम लोग को कंपनसेशन दो। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे किसी पर्टिकुलर इंसान का उसमें अगर अर्थक्वेक आया, अर्थक्वेक में उसका घर टूट गया, वो गरीब सा है बेचारा, कोई रिक्शा वाला है या फिर कोई, कोई किसान है, तो वो बोलेगा कि भैया मुझे कंपनसेशन दो, गवर्नमेंट से कंपनसेशन लेकर आएगा। तो वही कंपनसेशन यहां पर USA मांग रहा है, यानी कि वो कह रहा है कि जो बीमारी आप लोगों की वजह से फैली है हमें पैसे दो, क्योंकि हमारा बहुत ज्यादा खर्चा यहां पर हो गया है। और इसी के साथ में अगर ऐसा नहीं करोगे तो थ्रेट दे रहा है चाइना को कि मैं आप लोगों के ऊपर और टैरिफ लगाऊंगा ताकि आप लोगों का प्रोडक्ट हमारी कंट्री में कोई खरीदे ही ना। यहां पर यह अभी बोलना स्टार्ट किया गया इनके द्वारा जब जो केस है वो इतने सारे सामने निकल कर आ गए। इससे पहले पता है क्या बोल रहे थे? इससे पहले ये बोल रहे थे चाइना बहुत अच्छी कंट्री है, चाइना क्राइसिस को बहुत अच्छे से हैंडल कर रहा है, wow China all the best, अच्छे से हैंडल करो। ये तब तक था जब तक USA के अंदर ये वायरस नहीं आया था। जैसे ही USA के अंदर ये वायरस आ गया वैसे इनका यूटर्न आ गया। इन्होंने जो शाबाशी थी वो तुरंत गाली में बदल दी कि तुम्हारी वजह से ये हुआ, तुम्हारी वजह से हुआ, तुम्हारी ऐसी तैसी। तो वो सारी चीजें इन्होंने करना स्टार्ट कर दी, ये कर दो वरना मैं ये कर दूंगा।
यानी कि जो शाबाशी थी वो एक तरीके से नेगेटिव चीजों में एकदम कन्वर्ट हो गई। तो ये सिचुएशन आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। जो यहां पर चाइना है, चाइना भी उसके चलते काफी सारी चीजें आप लोग देखते हैं। चाइना की अगर बात करें यहां पर आज की डेट में, उसने भी अपने लेवल पर जो काम करना है करा। स्टार्टिंग में तो चाइना की काफी इंसल्ट हुई कि हाँ चाइना ने जो है वायरस को छुपाया, ये सब हुआ, पर लेकिन आज के डेट में चाइना अपनी इमेज चेंज कर रहा है काफी हद तक, क्योंकि ऑल ओवर वर्ल्ड में कंट्री की हेल्प कर रहा है वो। पर लेकिन यहां पर जो चाइना के ऊपर अटैक कर रहा है डोनाल्ड ट्रंप साहब, तो वो उनको हेल्प कर सकते हैं कि हाँ एक तरीके से एक उनका जो बेस है यहाँ पर इलेक्शन में, वो उनको हेल्प कर सकता है कि हाँ डोनाल्ड ट्रंप साहब चुनकर आए कि हाँ डोनाल्ड ट्रंप साहब की कोई गलती नहीं है इसमें, सारी गलती चाइना की है। तो अपनी जनता को ये विश्वास दिलाने की कोशिश यहाँ पर ये कर रहे हैं। तो आज की डेट में चाइना जो है उसको एक तरीके से ये एक विलन की तरीके से दिखा रहा है डोनाल्ड ट्रंप। जैसे आप लोग देखते हैं पाकिस्तान में जब भी इलेक्शन होते हैं तो इंडिया को विलन बना देते हैं कि इंडिया ने ये कर दिया, इंडिया ने वो कर दिया, डेवलपमेंट कुछ नहीं हुआ उसके बारे में कोई बात नहीं करता है, लोगों की जान जा रही है उसके बारे में कोई बात नहीं करता है, इकोनॉमी बर्बाद हो रही है उसके बारे में कोई बात नहीं करता है, इंडिया से कश्मीर छीनेंगे वो बात करनी है और बस लोगों के अंदर जोश आएगा और पार्टी को जिता कर ले जाएंगे। तो ये सिचुएशन आप लोग यहां पर देख सकते हैं। हमारी कंट्री में क्या करते हैं पॉलिटिशियन, हमारी कंट्री में बीजेपी जो है वो कांग्रेस को गाली देती है, कांग्रेस जो है वो बीजेपी को गाली देती है। कल काफी इंटरेस्टिंग, मतलब कितने हद तक लोग जो है वो इन्फ्लुएंस रहते हैं, मैं आप लोगों को दिखाता हूं। कल मैंने ट्विटर पर कुछ शेयर किया था, ये देखिए यहां पर ये हरकतें आप लोगों को देखने को मिलेगी। पप्पू तो गद्दार है, गद्दार मोदी लुटेरा है, यानी कि जो दोनों साइड के वर्कर हैं यहाँ पर ये हरकतें देखने को मिलती हैं। ये इलेक्शन के ड्यूरेशन में तो रहती हैं, वैसे भी ये चीजें चलती रहती हैं। तो ये सिचुएशन आप लोगों को हमारी कंट्री में देखने को मिलती है और ये ट्विटर पर ट्रेंडिंग कर रहा था जो मैंने यहाँ पर शेयर किया था। तो ये ऐसी चीजें ट्रेंड कर रही थी यहाँ पर ट्विटर पर। जब यहाँ पर क्या होता है, ये होती है कि एक दूसरे के वर्कर दूसरे की दूसरे को गाली देते हैं। तो हमारी कंट्री में ये सिचुएशन देखने को मिलती है इलेक्शन के टाइम पर, और नॉर्मली भी यहाँ पर ऐसी हरकतें चलती रहती हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप साहब जो है यहाँ पर वो बोल रहे हैं कि चाइना जो है वो कुछ भी कर सकता है मुझे हराने के लिए, क्योंकि मैं चाइना के लिए खतरनाक हूं। क्योंकि जब दूसरी पार्टी वाले आते हैं, जैसे ओबामा जी की पार्टी है, डेमोक्रेटिक पार्टी है, वो वाले क्या रखते हैं, चाइना के लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं। तो इसलिए वो चाहते हैं कि डेमोक्रेटिक पार्टी ही आ जाए और जो मैं रिपब्लिकन पार्टी का हूं मैं हार जाऊं। तो डोनाल्ड ट्रंप साहब ऐसी ऐसी बातें यहां पर बोल रहे हैं, क्योंकि ऐसी बातें इनका बोलना लाजमी भी है। मई के महीने में खड़े हुए हैं और अभी यहां पर नवंबर के महीने में इलेक्शन है, तो एक तरीके से ये अपना जो इलेक्शन का कैंपेन है वो चाइना को ध्यान में रखते हुए चलाना चाहते हैं, चाइना के इशू पर ध्यान रखना चाहते हैं। जो बीमारी है उसको साइड में रखकर ये चाहते हैं कि जनता ये सोचे कि हाँ इसमें डोनाल्ड ट्रंप की कोई गलती नहीं है, जो गलती है वो सारी किसकी गलती है, वो चाइना की गलती है। इसी के चलते इन्होंने कुछ ऐसे भी स्टेप उठाए हैं, जैसे कि चाइना की फाइव जी टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट करने वाली कंपनी, जो कि सबसे बड़ी कंपनी बोल सकते हैं यहां पर हुआई, हुआई कंपनी ये पांच जी यानी कि फाइव जी टेक्नोलॉजी को इंप्लीमेंट करने वाली थी। तो डोनाल्ड ट्रंप ने यहां पर इसको भी USA से बाहर बाहर भगाने की यहां पर पूरी कोशिश की, जिसके चलते यहां पर यह दिखाया गया कि हां हम लोग अपनी ही कंट्री की जो कंपनी है उनको फोकस देकर चलेंगे। हालांकि जनवरी के महीने में यहां पर दोनों के द्वारा कुछ बातें की गई थी कि हां हम लोग चीजों को नॉर्मलाइज करने की कोशिश करेंगे। तो यहां पर यह किया गया था कि जो USA है वो चाइना के ऊपर टैरिफ नहीं लगाएगा, पर लेकिन उसके बदले चाइना को क्या करना है, उसके बदले चाइना को अमेरिकन प्रोडक्ट खरीदने पड़ेंगे। चाइना भी राजी हो गया था, पर लेकिन फाइनल डील अब तक नहीं हुई है क्योंकि कंडीशन और ज्यादा यहां पर खराब हो गई कोविड नाइनटीन के चलते। तो इसके चलते डोनाल्ड ट्रंप साहब हैं वो चाइना को पनिश करने के चक्कर में रहते हैं। तो अगर यहां पर ऐसी सिचुएशन बनती है, डोनाल्ड ट्रंप साहब चाइना को पनिश करते हैं और वो और ज्यादा उनके ऊपर कोई टैरिफ लगाते हैं यहां पर, तो इससे ग्लोबल इकोनॉमी को और ज्यादा नुकसान पहुंचने वाला है, क्योंकि at the end of the day all over world की जो इकोनॉमी है वो एक दूसरे के साथ में कनेक्ट है। बहुत सारी USA की कंपनी चाइना के अंदर बेस है, आज के डेट में इंडिया के साथ में बहुत सारी कंपनीज के कनेक्शन है। तो इस तरीके से अगर किसी कंट्री को नुकसान होता है तो इसका मतलब ये समझिए दूसरी कंट्री को भी नुकसान होगा। और यही पर्पज था जब स्टार्टिंग में ग्लोबलाइजेशन स्टार्ट किया गया था, उसका पर्पज भी यही था। रीजन क्या था? रीजन ये था जब वर्ल्ड वार फर्स्ट हो गई और वर्ल्ड वार सेकंड हो गई तो उस टाइम पर यह बोला गया कि कंट्री एक दूसरे के ऊपर इतना फ्रीक्वेंटली अटैक कर देती है। रीजन क्या है? रीजन यह है कि उनका कोई इंटरेस्ट हार्म ही नहीं होता है, उनको कोई नुकसान ही नहीं पहुंचता है। अगर एक दूसरे के ऊपर इनका डिपेंडेंसी रहेगी तो फिर क्या होगा, फिर जो है वॉर होने के चांसेस कम रहेंगे, क्योंकि उनको पता है कि अगर वॉर करेंगे इस टाइम पर तो बेसिकली नुकसान उनको भी होगा। चाइना के ऊपर कितनी भी बातें बोले पर एक लिमिट से आगे USA नहीं काम कर सकता। रीजन क्या था? रीजन ये था वो लिमिट से आगे काम करेगा तो USA को भी उतना ही नुकसान होगा, क्योंकि कंपनी उसी की काम कर रही है, कंपनी उसी की बर्बाद होगी, उसी के लोगों को भी जॉब मिल रही है, उनके लोगों की भी जॉब जाएगी। तो एक लिमिटेड चीजें हो जाती हैं, तो वॉर होने के चांसेस काफी कम हो जाते हैं। तो यही काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट आप लोग यहां पर बोल सकते हैं। तो वायरस जो है उसको तो कंट्रोल करने की बात आप लोगों ने समझ ली। अब यहां पर आज की डेट में क्या चल रहे हैं, यहां पर जो चाइना है वो अपनी इमेज भी चेंज कर रहा है, यानी कि चाइना आज की डेट में क्या कर रहा है, एक मेडिकल असिस्टेंट प्रोवाइड करा रहा है, इकोनॉमिक हेल्प भी कई सारी कंट्रीज को भेज रहा है। इवन जब मैंने आप लोगों को याद होगा जब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का लेक्चर मैंने आप लोगों के लिए बनाया था कि USA ने जो डब्ल्यू जो डब्ल्यू एच ओ की जो फंडिंग है वो रोक दी है। क्यों? क्यों इनके द्वारा, डोनाल्ड ट्रंप साहब के द्वारा यह बोला गया कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है वो यहां पर चाइना के फेवर में काम कर रही है, चाइना बीमारी को छिपा रहा है वो फिर भी उसको सपोर्ट कर रही है, तो पैसा हम दे रहे हैं, हमारी कंट्री में दुनिया भर के लोग मारे जा रहे हैं। तो उन्होंने एक यहां पर इल्जाम जो था वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर भी लगाया, और इल्जाम लगाते लगाते वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की जो फंडिंग थी यानी कि जो पैसा इसको दिया जाता था वो इसके द्वारा रोक लिया गया। और चाइना को, जिस चाइना को गाली दे रहा है उसी से ये प्रोटेक्टिव जो पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट खरीद रहा है आज तक भी जो USA, यानी कि उसी के यहां से बहुत सारा सप्लाई आज के डेट में USA को मिल रहा है। कोई बात नहीं, USA ने अपना हाथ खींचा तो चाइना ने बोला कि 13 मिलियन का ग्रांट मैं इस एजेंसी को दूंगा। तो देखिए कहीं ना कहीं जब से डोनाल्ड ट्रंप साहब आए ना तब से लेके जो USA की जो इमेज है वो डाउन हो रही है और चाइना की इमेज बढ़ रही है, क्योंकि जहां जहां से USA अपने हाथ खींच रहा है वहां वहां ये चाइना जो है वो जाकर अपने टांग अड़ा दे रहा है। तो उससे क्या हो रहा है, उससे ग्लोबल लीडर बनकर चाइना सामने निकल कर आ रहा है। ट्रंप जो है वो एक नैरो माइंडेड चीजों को लेकर चल रहे हैं, एक नैरो वो नहीं कहते संकुचित सोच रखने वाला इंसान, तो ये लार्ज पिक्चर नहीं देख पा रहे हैं, लार्ज पिक्चर क्या है उसके ऊपर फोकस नहीं कर पा रहे हैं। बेसिकली फोकस ये होना चाहिए कि वायरस को कैसे डिफीट करना है, लोगों की जान कैसे बचानी है और कैसे अपनी सोसाइटी और इकोनॉमी को फिर से फिर से आगे लेकर चलना है। पर लेकिन ये किन चीजों पर फोकस करें, ये एक तरीके से बेबुनियाद आरोप लगा रहे हैं, षड्यंत्र के सिद्धांत एक तरीके से फोकस करें कैसे कोई षड्यंत्र बनाना है उसके लिए सिद्धांत ढूंढ रहे हैं और धमकी दे रहे हैं ऐसा नहीं करा तो ऐसा कर देंगे।
हमारी कंट्री से इनको दवाई खरीदनी थी, तो हमारी कंट्री को भी ऐसे नहीं कि दवाई दे दो। ब्राजील कह रहे कि भैया दवाई दे दो हमारी कुछ हेल्प हो जाएगी, USA कह रहा है दवाई दे दो नहीं तो मैं ये कर दूंगा, यानी कि यहां पर भी धमकी दिखा रहा है। अब ये समझिए आज के डेट में हर जगह धमकी अगर तुम दोगे तो एक जगह ऐसी भी आएगी जब लोग तुम्हारी धमकी को सुनना ही बंद कर देंगे, यार इसका तो यही इसका तो यही हाल है, ये तो यही हरकतें करता है। तो ये सिचुएशन देखने को मिली, तो उससे पहले वो सिचुएशन टर्न हो, सुधर जाओ, वरना USA की जो इमेज है वो ऑलरेडी काफी डाउन हो चुकी है, आगे आने वाले टाइम में और भी डाउन होती नजर आएगी। इसी के चलते एक और आर्टिकल है, उसके बारे में मैं आप लोगों को यहीं पर ही बता देता हूं, नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, बस कुछ बातें आप लोग सुन लीजिए। जैसे मैंने अभी आप लोगों को बताया, एक साइड में तो जो चाइना है, ये मैप में आप लोग देखिए ज्यादा समझ पाएंगे, एक साइड में चाइना हो गया और एक साइड में यहां पर USA हो गया। तो USA आज के डेट में पूरा फोकस कहीं के ऊपर है, उसका इलेक्शन के ऊपर है, ठीक है, कि आज के डेट में इलेक्शन जो है वो आ रहे हैं सामने, तो इलेक्शन को ध्यान में रखते हुए वो काम कर रहा है, जो भी स्टेप उठा रहे हैं इलेक्शन को ध्यान में रखते हुए उठा रहे हैं। एक साइड में चाइना है, चाइना की इमेज जो है वो बहुत ज्यादा खराब हो चुकी है कोविड नाइन्टीन के चलते, क्योंकि स्टार्टिंग में इसके द्वारा छिपाया गया कोविड नाइन्टीन के केस थे, दुनिया को बताया नहीं गया। तो ये माना जा रहा है कि इंडिया एक ऐसी कंट्री है जो यहां पर एक ग्लोबल लीडर का रोल प्ले कर सकती है और एक तरीके से यहां पर आने वाले टाइम में एक ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड का कॉन्सेप्ट जो है वो नहीं कहते मल्टीलेटरल जो चीजें हैं वो उनके लेकर आगे चल सकती है, क्योंकि हर एक कंट्री अपने ऊपर फोकस देने की कोशिश करेगी। तो इंडिया जो है वो लाइक माइंडेड कंट्री को लेकर आ गए, चाइना अपनी इमेज सुधारने में लगा हुआ है और यहां पर USA इलेक्शन में लगा हुआ है, तो इंडिया अपने जैसी कंट्री को इकट्ठा करे और उनको लेकर आए, उनके साथ में काम करे और अपने हिसाब से कुछ स्ट्रेटजी सामने लेकर लेकर आए जिसको ऑल ओवर वर्ल्ड में इंप्लीमेंट किया जाए। तो इससे क्या होगा, इंडिया की इमेज जो है वो काफी अच्छी होगी और यहां पर एक कहीं ना कहीं ग्लोबल लेवल पर एक लीडरशिप का रोल प्ले करने का भी टाइम इंडिया के पास में है यहां पर, तो वो भी हम लोग लेकर चल सकते हैं, क्योंकि आज की डेट में भी काफी कम केस है हमारी कंट्री में अगर दूसरी कंट्री कंपेयर में माने जो कि लीडर कंट्री जिनको आप लोग बोलते हैं। तो कहीं ना कहीं एक अपॉर्चुनिटी के तरीके से हम लोग इसको भुना सकते हैं अगर हम लोग एक तरीके से इसको फायदा उठाना चाहते हैं तो। तो ये काफी अच्छी बात है, यहाँ पर एक तरीके से बहुत सारे ऐसे काम किए जा सकते हैं जो हमारी country like minded country, democratic country जहां पर प्रॉपर वे में इलेक्शन होते हैं, तो उनके साथ में मिलकर हम लोग काम कर सकते हैं और करना भी चाहिए। तो यही यहाँ पर सजेशन एक तरीके से दिया जा रहा है राइटर के द्वारा, ठीक है। तो यह इसके बारे में नेक्स्ट आर्टिकल की ओर चलते हैं। जो नेक्स्ट आर्टिकल है यहाँ पर ये बात की जा रही है जो फंसे हुए वर्कर हैं हमारी कंट्री के, उनको अपनी कंट्री में वापस लाने की बात की जा रही है। पर लेकिन ये भी है कि उनको अपनी कंट्री में वापस तो लाया जा रहा है, पर लेकिन जो इन्फेक्शन है उसको रोकना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी ऐसी कंट्री है जहां से लोग आएंगे वहां पर काफी ज्यादा इन्फेक्टेड लोग हैं, तो आकर किस तरीके से चीजों को टैकल करना है तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले तो प्रीलिम्स में आप लोगों के लिए क्वेश्चन बन सकता है। एक एक्सरसाइज यहां पर स्टार्ट की गई जिसका नाम रखा गया वंदे भारत। तो प्रीलिम्स से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेंगे कि वंदे भारत जो है वो किससे रिलेटेड है। तो वंदे भारत ये एक्सरसाइज है यहां पर किसकी, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री की, जिसके चलते हमारी कंट्री के जो लोग हैं अलग अलग लोग अलग अलग कंट्री में फंसे हुए हैं, उनको अपनी कंट्री में वापस लाया जाएगा, ठीक है। तो स्टैंडर्ड होते हैं फंसे हुए जो लोग हैं, तो इंडिया के अलग अलग कंट्री में दुनिया भर के लोग फंसे हुए हैं, तो उनको वापस लाया जाएगा एयरक्राफ्ट की हेल्प से और नेवल शिप की हेल्प से अपनी कंट्री में।
तो गवर्नमेंट क्या कर रही है, प्लान बना रही है, कोऑर्डिनेट कर रही है। तो फर्स्ट वीक में तेरह कंट्री से लगभग पंद्रह हजार लोगों को वापस लाने का प्लान है और बोला जा रहा है कि लास्ट जो ये लगभग दो वीक तक प्रोग्राम चलने वाला है। तो देखते हैं कितने लोगों को वापसी यहां पर लाया जाता है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जो बिजनेस के पर्पज से गए हुए थे, कुछ टूरिस्ट के पर्पज से गए हुए थे। अब एक बार मैं पढ़ भी रहा था यहाँ पर जो स्वामीनाथन साहब है वो इटली में फंसे हुए थे, तो वहां पर वो इसी के चलते यहां पर वो जो पहुंचे, इस इटली में नहीं सॉरी जर्मनी में, तो वहां पर वो गेम के पर्पज से थे। तो अलग अलग रीजन की वजह से लोग अलग अलग कंट्री में गए। बहुत से ऐसे भी होंगे जो यहाँ पर घूमने गए होंगे, एक तरीके से एंजॉय करने गए होंगे। बहुत से ऐसे भी होंगे जो हनीमून पैकेज पे होंगे, क्यों नहीं बाहर जाकर घूम के आना है। तो इस तरीके से बहुत से ऐसे भी होंगे जो श्रद्धालु होंगे, जैसे कि मक्का और मदीना जैसी जगह पर जाया जाता है या अलग अलग जगह को घूमने का शौक होता है। तो अलग अलग रीजन की वजह से लोग बाहर फंसे हुए होंगे, तो उनको वापस लाया जाएगा। पर लेकिन जिनको वापस लाया जाएगा देखा जाएगा, क्योंकि जो यहां पर अभी जो एप्लीकेशन आने वाले हैं वो पांच से लेकर दस लाख तक का एप्लीकेशन आने वाले हैं। और क्या कह रही है गवर्नमेंट, लाने की कोशिश करेगी लगभग मुझे लग रहा है तीस से चालीस हजार लोगों को वापसी। रीजन क्या है, रीजन उसका भी आप लोगों को बताऊंगा। पहले आप लोग यहां पर यह समझिए कि यहां पर लगभग जो लास्ट फ्लाइट हमारी कंट्री में आई थी वो 22 मार्च को चली थी, जिसके चलते चीजें देखने को मिली। तो यानी कि तब से लोग जो हैं वो हमारी कंट्री यानी कि अपनी कंट्री में आने के लिए यहां पर एक तरीके से चटपटा रहे हैं, पर लेकिन कोई सॉल्यूशन उनको नहीं मिल रहा है क्योंकि फ्लाइट बिल्कुल बंद पड़ी हुई है। तो तैर कर तो अब आएंगे नहीं। तो यूनिवर्सिटी बहुत सारी हॉस्टल जो है वो शटडाउन कर दिए गए हैं, जो स्टूडेंट है वो भी इधर उधर घूम रहे हैं। तो जो यहाँ पर प्रायोरिटी दी जाएगी यहाँ पर रिटर्न आने के लिए लोगों को, तो किसको प्रायोरिटी दी जाएगी और क्यों दी जाएगी उसको समझते हैं। तो पांच लाख से लेकर दस लाख तक के एप्लीकेशन आने की कोशिश की यहाँ पर आएगी। तो बोला जा रहा है कि खासकर हमारी एम्बेसी के जो लोग हैं उनको भी मिशन मोड में काम करना चाहिए और यहां पर चूज करना चाहिए कि इनको रियलिटी में जरूरत है। यानी कि एक तरीके से वो लोग जिनका वीजा एक्सपायर हो चुके हैं, एक तरीके से वो लोग जिनको डिपोर्ट किया जा रहा है, जिनके फैमिली में कोई इमरजेंसी चल रही है, कोई मेडिकल इश्यूज लाइक प्रेगनेंसी यहां पर देखने को मिल रही है, या फिर वो स्टूडेंट जो अपना आवास खो चुके हैं यानी कि हॉस्टल वगैरह बंद कर दिए गए हैं, तो सबसे पहले उनको वापस यहां पर लाया जाए। यह सबसे पहले फर्स्ट फेज में काम किया जाएगा। क्योंकि देखिए सबसे बड़ी बात यहां पर यह, जो लोग वहां पर फंसे हुए हैं उसमें से बहुत सारे लोग, क्या मैक्सिमम लोग वो हैं जो कि अच्छा खासा वहां पर कमा रहे हैं, यानी कि वो अच्छी खासी सैलरी है उनकी, अच्छी खासी इनकम है, तो वो कहीं पर भी दुनियादारी अपना होटल वोटल में रहकर अपना काम कर सकते हैं। अगर कंट्री में वापस लाया जाएगा सबको तो फिर ये हमारी कंट्री के लिए काफी ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, क्योंकि इतने सारे लोगों को अगर यहाँ पर चेक किया जाएगा, इतने सारे लोगों को कैसे यहाँ पर रखा जाएगा, क्योंकि सबको रखना क्वारंटीन में जरूरी भी है। लगभग चौदह चौदह दिन का क्वारंटीन में रखा जाएगा, जो कि इंपॉर्टेंट यहाँ पर है, जो भी बाहर से आएगा, ताकि सिचुएशन को हैंडल किया जा सके। इस तरीके से यहां पर इतनी फैसिलिटी प्रोवाइड कराना, इतनी सारी एक तरीके से जो भी यहां पर क्वारंटीन के लिए रखने के लिए जगह प्रोवाइड कराना, तो सारी चीजें पॉसिबल नहीं हो पाएगी। और सबसे पहली बात यह है, सारे जो है अच्छा खासा कमाने वाले लोग हैं, तो ट्रेवल की जो भी अरेंजमेंट की कॉस्ट होगी और जो एकोमोडेशन होगा वो सारी कॉस्ट इनसे ली जाएगी। इनके आप लोगों को पता है कि गवर्नमेंट की हालत काफी खस्ता चल रही है, तो गवर्नमेंट जो है उसके हाथ में कटोरा आ गया, तो इसके चलते गवर्नमेंट जो है कई सारी उल्टी सीधी हरकतें कर रही है, डीजल पेट्रोल पर प्राइस बढ़ा रही है, इसी के साथ में वाइन पर यानी कि जो शराब वगैरह खरीदी जा रही है दुनिया भर का उसके ऊपर टैक्स लगाया जा रहा है। तो गवर्नमेंट जो है वो एक तरीके से अब पैसा कमाने के मोड में आ गई है। तो यहाँ पर ये सिचुएशन देखने को मिल रही है, तो किसी को भी छोड़ने के लिए यहाँ पर तैयार नहीं है। तो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग जो प्रोसीजर है जो होम मिनिस्ट्री के द्वारा रिलीज किया गया है, ये यहाँ पर एक तरीके से फॉलो किया जाएगा कि इन लोगों को यहाँ पर लाया जाएगा सबसे पहले। पर लेकिन गवर्नमेंट जो है यहाँ पर जो कंडीशन रख रही है, ये सारी चीजें चल चल रही है, कहीं ना कहीं फिर भी गवर्नमेंट को थैंक्स बोलना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी कंट्री के लोग हैं जो वापस जा रहे हैं, पर लेकिन बहुत सारी कंट्री ने तो लोगों को लेने से ही मना कर दिया है। तो उस टाइम पर हमारी कंट्री फिर भी इस तरीके से स्टेप उठा रही है, तो कहीं ना कहीं ये एक सही बात भी आप लोग बोल सकते हैं। पर लेकिन उसके हिसाब से यहाँ पर काम करना पड़ेगा कि चीजों को कैसे नॉर्मलाइज लेके चलना है, ये जो लोग वापस यहाँ पर लाए जाएंगे उनको आप लोग कैसे रख रहे हैं। क्योंकि यहाँ पर देखिए अगर इस तरीके से आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर जो भी लोग यहां पर वापस आएंगे तो सबसे पहली बात यहां पर यह कि कैसे कैसे उनको रखा जाएगा, तो वो चीजें देखिए, क्योंकि इनके लिए क्वारंटीन सेंटर जो मैंने अभी आप लोगों को बताया वो सारी चीजें यहाँ पर अवेलेबल करानी पड़ेगी, वो सारी फैसिलिटी प्रोवाइड करानी पड़ेगी। कई सारी चीजें आप लोगों को ऐसी भी देखने को मिल रही हैं यहाँ पर। थैंक्स इसलिए बोलना चाहिए क्योंकि चीजों को इन्फॉर्म किया जा रहा है, फूड शेल्टर अरेंज किए जा रहे हैं, एयरलाइंस या नेवल क्रूज वगैरह जो है वो यहाँ पर अलाउ किए जा रहे हैं इनके लिए, ताकि यहाँ पर ये चीजें जो है अपने घर तक आ सके यहाँ पर। तो गवर्नमेंट जो है वो एग्जिट का प्लान बना रही है और इसी के साथ में जो मजदूर है जिनका प्रत्यार्पण किया जा रहा है वो भी यहाँ पर चीजें आप लोगों को देखने को मिल रही है। तो कहीं ना कहीं आने वाले टाइम पर यह भी देखना है कि फिर से ये चीजें फिर से बढ़ ना जाए, फिर से चीजें यहां पर रिपीट ना होने लगे और ज्यादा लोगों के केस ना आने लगे, तो वो चीजें भी आप लोगों को ध्यान में रखने को मिलेगी यहां पर, यानी कि बाहर से आने वाले लोगों का घर में रहने वाले लोगों के ऊपर कोई इंपैक्ट ना पड़े। क्योंकि हमारी कंट्री में जो बेसिकली लॉकडाउन लगाया गया वो इतना टाइट लॉकडाउन यहां पर लगाया गया कि इवन अपनी ही कंट्री में लोगों को अपने घर तक नहीं जाने दिया गया। अब ये समझिए बाहर से लोगों को ला रहे हैं तो फिर किस तरीके से सिचुएशन को नॉर्मलाइज करके चलना चाहिए। तो नीड है यहाँ पर दोनों तरीके से आप लोगों को चीजों को लेकर चलना पड़ेगा कि जो ऑलरेडी हैं उनको तो आप लोगों का ध्यान रखना ही है, जिनको बाहर से ला रहे हैं उनका ध्यान रख के चलना है, इस तरीके से सिचुएशन को आप लोगों को लेकर चलना है। क्योंकि आज की डेट में ग्लोबल ऑयल प्राइस डाउन हो चुके हैं, लोग अपने घरों में बैठे हैं, काम मिल नहीं रहा है, आने वाले टाइम में जल्दी से काम मिलने वाला है भी नहीं है। तो इस तरीके से ताकि सेकंड नोवल, नोवल कोरोना वायरस की वेव फिर से ना फैल जाए हमारी कंट्री में, तो ये सिचुएशन हम लोग को अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी और इसके हिसाब से चीजों को इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। तो काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पर ये, तो चीजों को संभाल कर चलना पड़ेगा तभी चीजें नॉर्मलाइज हो पाएंगी। नेक्स्ट जो आर्टिकल है यहाँ पर ये बता रहा है कि अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो किस तरीके से आप लोग चीजों को सुधारने की कोशिश कर सकते हैं। तो पेंडेमिक जो है यहाँ पर वो इकोनॉमी आप लोग सुधारने के लिए कंसोल बॉन्ड इशू कर सकते हैं। कंसोल बॉन्ड कैसे होता है, इसे आप लोगों ने सुना, कंसोल देना एक तरीके से संतावना देना, वो प्रॉब्लम में आकर बोलते नहीं है कि कुछ नहीं सब सही हो जाएगा। तो इस तरीके से इसके नाम पर यहाँ पर बॉन्ड का भी नाम रखा गया है जो पास्ट में वर्ल्ड वॉर के टाइम पर यहाँ पर इशू किए गए थे। तो इस तरीके से यहाँ पर बोला जा रहा है कि इस तरीके के बॉन्ड आप लोग इशू कर सकते हैं ताकि जो इकोनॉमी है उसको सुधारा जा सके। तो इसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो सेवरल मिनिस्ट्रीज जो है आज की डेट में अलग अलग कंट्रीज के former finance minister, central bank के जो गवर्नर हैं, बहुत सारे इकोनॉमिस्ट जो हैं वो सजेशन दे रहे हैं कि कुछ ना कुछ स्टिमुलस आप लोगों को लाना पड़ेगा, यानी कि सपोर्ट करना पड़ेगा ताकि हमारी जो कंट्री की इकोनॉमी है उसको इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम से निकाला जा सके। तो रास्ता आप लोगों को देखना पड़ेगा। तो इसके चलते आप लोगों को यहां पर जो प्रॉपर पैटर्न आप लोग लेकर चल रहे हैं उससे हटना पड़ेगा, यानी कि एक तरीके से जो पैटर्न आप लोगों का चला रहा है ना कि हाँ इसी पैटर्न में काम करना है, वो सिचुएशन नॉर्मलाइज आप लोगों को नहीं कर सकती है। बियॉन्ड रिवेन्यू रिसिप्ट फंड और जो आप लोगों को कंप्लीट स्टिमुलस यहां पर जो चीजें हैं एक तरीके से नहीं कि आप लोग बोले कि जब आप लोग के प्रिपरेशन स्टार्ट की तो आप लोग को एनसीईआरटी भी समझ में नहीं आती थी, पर आज के डेट में एनसीईआरटी अंडरस्टैंड कर पाते हैं, आंसर आप लोग लिख पाते हैं, क्वेश्चन के आंसर दे पाते हैं। तो अगर उसी पैटर्न में आप लोग चलते रहते स्टार्टिंग वाले में, जैसा स्टार्टिंग में फेज स्टार्ट किया था और एग्जाम से दो महीने पहले भी सेम पैटर्न आप लोगों का है, तो सिलेक्शन नहीं होने वाला है। आप लोगों को पैटर्न चेंज करना पड़ेगा। उस टाइम पर आप लोग चीजों को अंडरस्टैंड करने में ज्यादा टाइम दे रहे थे, अब प्रैक्टिस में ज्यादा आप लोगों को टाइम देना पड़ेगा, यानी कि ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करो, जो आप लोगों ने पढ़ रखा है उसको रिवाइज करो, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन लगाओ, आंसर राइटिंग करो, वो चीजें आप लोगों को करनी स्टार्ट करनी पड़ेगी। तो पैटर्न जो है वो चेंज करना पड़ेगा क्योंकि सिचुएशन जो है वो थोड़ी सी टाइट हो गई है। तो इसी के बारे में बात की जा रही है। हमारी कंट्री में पेंडेमिक से बिफोर भी हमारी कंट्री में डेफिसिट चल रहा था 7.96 लाख करोड़ का। अगर यहां पर बोला जाए तो ये बोला जा रहा था कि डिसइन्वेस्टमेंट करना है। जैसे कि डिसइन्वेस्टमेंट का क्या मतलब है, जैसे कि आप लोगों को याद होगा एलआईसी के भी बॉन्ड बेचने की बात की जा रही थी, तो एलआईसी के अगर कोई पार्ट यहां पर बेचा जाता तो वो डिसइन्वेस्टमेंट होता है। इनकी सरकार जो है वो अपना पैसा अपना पार्ट बेच रही है पैसा कमाने के लिए और उस पैसे को फिर यूज किया जाएगा जनता के फायदे के लिए। इसी के साथ में एयर इंडिया के बारे में बात की जा रही थी, बीएसएनएल के बारे में बात की जा रही थी और भी कई सारे पीएसयूज के शेयर बेचने की बात की जा रही थी, तो इसको डिसइन्वेस्टमेंट बोलते हैं। पर लेकिन आज की डेट में जो प्राइस है वो इतने डाउन हो चुके हैं कि अब गवर्नमेंट को उनका बेचने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि अब उनको सही रिटर्न यहां पर नहीं मिलेगा। आज की डेट में तो जो तेल है वहां पर उस टाइम पर जो साठ या फिर सौ सौ डॉलर पर बैरल हुआ करता था वहां पर, वो आज के डेट में ऐसा हो रहा कि फ्री में ले जाओ और हम लोग और पैसे आप लोगों को देंगे। तो इस टाइम पर डिसइन्वेस्टमेंट करना गवर्नमेंट के लिए सबसे ज्यादा खतरनाक होगा। तो ऐसे टाइम पर सिचुएशन आप लोगों को देखकर चलनी पड़ेगी, क्योंकि हमारी कंट्री में बोला जा रहा है यहां पर जो आज के डेट में कि वन परसेंट लगभग जीडीपी का खर्च करने वाले हैं, ठीक है, जो यहां पर 2.1 लाख करोड़ के करीब जो यहां पर एक तरीके से टारगेट रखा जा रहा है डिसइन्वेस्टमेंट का यहां पर लगभग हमारी कंट्री में। और मैंने कल ही आप लोगों से डिस्कस किया था न्यूज एनालिसिस वाली वीडियो में, हम लोगों ने देखा था कि हमारी कंट्री में जो बेसिकली खर्चा किया जा रहा है एक से दो परसेंट का खर्चा किया जा रहा है इकोनॉमी से इस डिजास्टर से बाहर निकलने में। USA दस परसेंट खर्च कर रहा है अपनी इकोनॉमी का, तो हम लोगों को भी चीजें बढ़ानी पड़ेगी। अभिजीत बनर्जी जो कि नोबेल प्राइज विनर है इकोनॉमी के फील्ड में, उनके द्वारा भी यहां पर यही सजेशन दिया गया जब वो बातें कर रहे थे राहुल गांधी साहब के साथ में। तो इसके साथ में देखने को चीजें मिल रही हैं कि सिचुएशन कैसे हो रही है। हालांकि ये जो सजेशन है ये अब देखने वाली बात है कि इंप्लीमेंट कितने किए जाते हैं यहां पर, क्योंकि गवर्नमेंट जो है उनको सारी चीजें देखकर चलनी है कि किस तरीके से निकलना है, डिसइन्वेस्टमेंट करना है और पैटर्न में भी लेकर आना है इकोनॉमी को, क्योंकि at the end of the day power जो है वो गवर्नमेंट के हाथ में है। तो वो चीजें समझनी पड़ेगी, क्योंकि अभी डिसइन्वेस्टमेंट करना, क्योंकि लैक ऑफ जो आज के डेट में जो भूख यहां पर कम हो गई है डिसइन्वेस्टमेंट की, अब लोगों को खरीदने की भी भूख कम हो गई है, तो चीजों को संभाल के चलना पड़ेगा। आप लोगों को याद होगा ये आर्टिकल मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था, थोड़ा सा इसके बारे में भी समझ लीजिए। देखिए हमारी कंट्री में एफआरबीएम एक्ट है, जिसको बोलते हैं fiscal responsibility budget, budget management act, 2003 का ये एक्ट है। ये क्या करता है, फिस्कल डेफिसिट को रिड्यूस करने का काम करता है, यानी कि आमदनी तो है अठन्नी और खर्च कर रहे हैं रुपया, तो 50 पैसे के ऑलरेडी आप लोग डेफिसिट में चले जाओगे। तो इसके चलते बोला जा रहा है कि फिस्कल डेफिसिट को कंट्रोल करो और जो मैक्रो इकोनॉमी है उसको आप लोग मैनेज करो, अच्छे से लेकर चलो। तो उस टाइम पर जब चीजें की गई, ये बोला गया कि हम लोग को आने वाले टाइम में फिस्कल डेफिसिट जो है वो 2030 तक लगभग 3.1% लेकर आना है। पर लेकिन ये भी यहां पर उस टाइम पर बोला गया था कि अगर सिचुएशन खराब होती है, जैसे कि कैसी सिचुएशन होती है, मान लीजिए कोई प्रॉब्लम निकल कर आती है, जैसे कि कोई प्रॉब्लम निकल कर आती है, आप लोग समझ सकते हैं कोई डिजास्टर आ गया, नेशनल सिक्योरिटी, कोई कैलामिटी इस तरीके से हो गई, या फिर ऑल ओवर वर्ल्ड में कोई प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, कोई क्राइसिस यहां पर निकल कर आ गया, सर्कमस्टेंसेस सही नहीं है, तो यहां पर आप लोग उस टाइम पर चीजों को चेंज कर सकते हो। यानी कि ऐसा नहीं है कि मानसून नहीं है कंट्री में, इकोनॉमी बर्बाद हो रही है, हमारी कंट्री में खेती नहीं हो रही है, बाहर में ऑयल मार्केट में प्राइस जो है डाउन हो रहे हैं, फिर बढ़ गए हैं, फिर भी हम लोग इसी तरीके से पैटर्न को लेकर चले। नहीं, आप लोगों को पैटर्न थोड़ा सा चेंज करके चलना पड़ेगा। उस टाइम पर आप लोग रिलैक्स कर सकते हैं, जिस तरीके से पास्ट में आप लोगों ने रिलैक्स किया है, क्योंकि एफआरबीएम जो एक्ट है यहाँ पर fiscal responsibility budget management act, ये 2003 में ये एक्ट आया था। जब 2003 में ये एक्ट आया था उस टाइम पर बोला था कि फिस्कल डेफिसिट आप लोगों को 3% करना है, क्योंकि जीडीपी काफी अच्छी चल रही थी उस टाइम पर, इकोनॉमी जो थी वो एक तरीके से दहाड़ कर दौड़ रही थी आगे। पर लेकिन सिचुएशन जो है फिर 2008 आया तो एक तरीके से वो नहीं है कि चांद में दाग लगाने आ गया, फिर यहां पर तो रिसेशन आया, तो रिसेशन के चलते फिर लगा कि फिर से जो है इकोनॉमी फिर रुकेगी, तो फिर इसको सस्पेंड कर दिया गया जो टारगेट था। 2011 में फिर से बोला, फिर से जाना है कि हाँ चलो फिर से देखते हैं यार, कुछ ना कुछ करते हैं, तो 2011 में फिर से कोशिश की गई, तो फिर से यहां पर चीजें जो थी अब आगे चीजों को नॉर्मलाइज करने की कोशिश की जा रही है। तो एनके सिंह की अध्यक्षता में ये कमेटी बनाई गई। एनके सिंह वही है जो कि फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन भी हैं, तो ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो fiscal responsibility and budget management जो एक्ट है उसके चलते फाइनेंस मिनिस्ट्री इनके द्वारा रिपोर्ट सबमिट की गई और इनके द्वारा बोला गया कि नॉर्मल कंडीशन में आप लोगों को यहां पर लगभग 3% के करीब अपना डेफिसिट रखना है। अगर नॉर्मल कंडीशन नहीं है तो फिर आप लोग और भी ज्यादा एक तरीके से मार्केट से पैसा उठा सकते हो इकोनॉमी को सुधारने के लिए, सिचुएशन के साथ में लड़ने के लिए। तो वही बातें यहां पर समझाने की कोशिश की जा रही है कि शाम दाम दंड भेद जो भी लगाना है लगाओ, पर लेकिन इस प्रॉब्लम से बाहर निकल कर आओ। तो यह है बेसिकली फंडा जिसको यहां पर यह बातें बोलने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रखिएगा। एफआरबीएम एक्ट आप लोगों से डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्वेश्चन बन जाते हैं बड़े ही फ्रीक्वेंटली, तो आप लोगों को पता होना चाहिए क्या क्या है हमारी कंट्री में। और इसके चेयरमैन जो है काफी ज्यादा news में भी है, क्योंकि फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन भी हैं। फाइनेंस कमीशन हमारी कंट्री में एक, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। कौन सा आर्टिकल इससे रिलेटेड है, ये सारी चीजें आप लोगों को रहनी चाहिए, यह बताइए आप लोग। इसी के साथ में एनके सिंह से पहले हमारी कंट्री के फाइनेंस कमीशन कौन थे, यानी कि फोर्टीन फाइनेंस कमीशन कौन थे हमारी कंट्री के चेयरमैन, ये आप लोगों को बताना है। ये चीजें रिवाइज करते रहिए, कई सारी चीजें तो मैं आप लोगों की रिवाइज कराता रहता हूं, कुछ थोड़ी सी चीजें आप लोग भी रिवाइज कीजिए। जैसे कि क्वेश्चन वाली वीडियो आप लोग की आती है शाम को, उसमें बेसिकली कोशिश ये कर रहा हूं कि मैं आप लोगों के लगभग छह महीने पहले की चीजें यहां पर उसमें डिस्कस करने की कोशिश कर रहा हूं। उसमें ये चीजें डिस्कस इसलिए कर रहा हूं क्योंकि लगभग एक साल का करंट अफेयर आप लोगों का आएगा। जो पास पास में आप लोगों ने पढ़ रखा है अभी अभी, वो तो चीजें आप लोग याद रख पाते हैं, पर लेकिन जो तीन चार पांच छह महीने पहले पढ़ी है वो चीजें आप लोगों को याद नहीं रहेगी। तो इसलिए रिविजन कराने की ज्यादा कोशिश मैं वहां पर कर रहा हूं। उस वीडियो के अंदर में आप लोगों ने देखा होगा करंट की चीजें तो आप लोग की जिस तरीके से news एनालिसिस वाली वीडियो में भी आ जाती है और the hindu में भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, पर जो पांच जो चार पांच महीने पहले की चीजें हैं वो कहीं नहीं मिल पा रही हैं, उनका आप लोग रिवीजन कैसे करोगे? तो क्वेश्चन की फॉर्म में इसलिए मैं वो वीडियो लेकर आ रहा हूं ताकि वो वाला रिवीजन भी आप लोगों का चलता रहे। तो इसलिए प्रैक्टिस अच्छे से करते रहिए और वही आप लोगों को काफी फायदा पहुंचाने वाला है। आइए अब यहां पर नजर डालते हैं आज के क्वेश्चन के ऊपर जो आप लोगों से लास्ट वीडियो के अंदर पूछा गया था। बात की जा रही है यहां पर लेक टोरेंस के बारे में। बोला जा रहा है कि ये साल्ट, ये एक तरीके सॉल्ट लेक है यहां पर साउथ अफ्रीका के अंदर में। दूसरा बोला गया यहां पर जो लेक जाकर गिरती है यहां पर, यह स्पेंसर गल्फ के अंदर में जाकर गिरती है। तो कई बार आप लोग से डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाएगा कि स्पेंसर गल्फ कहां पर है, तो ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन, एक ही क्वेश्चन में से कई सारे क्वेश्चन आप लोगों के बन जाते हैं। तो ये थोड़ा सा सॉरी ये थोड़ा सा आप लोग ध्यान देकर चलिएगा। जो भी सारे क्वेश्चन मैं डिस्कस कर रहा हूं इनको सबको रिवाइज आप लोग करते रहिए, क्योंकि अलग अलग लेक के बारे में डेली हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो क्या सही है? ए में बोला गया वन ओनली, बी में बोला गया टू ओनली, सी में बोला गया बोथ वन एंड टू, डी में बोला गया नाइदर वन नो टू। तो आंसर देख लेते हैं क्या है आंसर। यहां पर बी सही, सेकंड स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट गलत है क्योंकि वो साउथ अफ्रीका नहीं है, साउथ ऑस्ट्रेलिया के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगी। अगर आप लोग अपनी कंट्री कंपेयर में देखना चाहते हैं लोकेशन कहां पर है, अपनी प्यारी कंट्री होगी यहां से और यहां पर ये हो गया ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया में जो यहां पर ये वाला रीजन है साउथ ऑस्ट्रेलिया, तो इसके बारे में यहां पर यह बात की जा रही है। तो देखिए आप लोग यहां पर साउथ ऑस्ट्रेलिया के अंदर आप लोग यहां पर देखते हैं और भी कई सारी लेक हैं यहां पर, जैसे लेक एरे यहां पर हो गई नॉर्थ, इसी के साथ में साउथ की होगी जो हम लोगों ने डिस्कस की थी अभी, तो ये आप लोगों का रिवीजन भी हो गया यहां पर, ठीक है। तो इसी के साथ में अगर आप लोग यहां पर देखेंगे और भी कई सारी लेक है, जैसे लेक लेक फोमे यहां पर ये हो गई, इसी के साथ में लेक गैरेंडियर हो गई यहां पर ये, तो ये अलग अलग लेक यहां पर आप लोगों से पूछी जा सकती है। ये वाली लेक हमारी लेक है जिसके बारे में हम लोगों को डिस्कस करना था, लेक टोरेंस। ये लेक टोरेंस यहां से जाते हुए यहां पर ये है, यहां पर नीचे आएंगे आप लोग, ये है गल्फ स्पेंसर गल्फ, ठीक है। तो इसमें जाकर यहां पर गिरती है, यानी कि एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं ये इंडियन ओशन यहां पर आप लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है। तो इस तरीके से याद रखिएगा। इन्वेस्टिगेटर स्टेट जो है ये भी आप लोगों को देखने को मिलते हैं, ये विक्टोरिया हार्बर और इसी के साथ में जो यहां पर ये ऑस्ट्रेलिया का जो मेन लैंड है उसके बीच में देखने को मिलेगा। गल्फ सेंट गल्फ सेंट विंसेंट आप लोग यहां पर देखने को मिलते हैं, तो ये भी ऑस्ट्रेलिया में ही आप लोग को देखने को मिलता है। ग्रेट ऑस्ट्रेलियन ये यहां पर बाइट आप लोगों को यहां पर देखने को मिलती है, ये याद रखिएगा। इसी के साथ में जो यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया का मैप इसलिए भी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि आप लोगों को पता है क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के अंदर अभी आग लगी थी तो ये news में था, तो इसलिए इससे रिलेटेड आप लोगों से क्वेश्चन बन सकता है, तो इसलिए थोड़ा सा डिटेल में मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताया, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। लेक मुर्रे भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रही है, ठीक है। ये लेक कूपर हो गई, तो ये इस तरीके से आप लोगों से पूछी जा सकती है कोई ना कोई लोकेशन, तो इनके बारे में थोड़ा थोड़ा आइडिया आप लोग जरूर रखिएगा। बाकी ये मैंने आप लोगों को बता ही दी। तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर क्या हो गई, बी आंसर सही हो गया क्योंकि यहाँ पर ये साउथ अफ्रीका नहीं है, साउथ ऑस्ट्रेलिया है, तो आंसर बी सही हो गया, सेकंड सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट यहां पर गलत हो गई, ठीक है।
तो ये था इसके बारे में डिस्कशन। तो I hope कि आप लोगों ने इसको अच्छे से एंजॉय किया होगा। तो जो जो भी चीजें हम लोग डिस्कस करते हैं, कोशिश क्या कीजिए कि एक बार इसको रिव्यू कर लिया कीजिए, ताकि जो चीजें हैं वो आप लोग नहीं भूलें और एग्जाम में आप लोग उनको अच्छे से याद रख पाएं। ओके, तो अगर लेक्चर की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। ये है हमारा टेलीग्राम का लिंक, एक लाख दस हजार से ज्यादा फैमिली मेंबर यहां पर जुड़ चुके हैं। और इसी के साथ में आप लोग यहां पर भी मेरे साथ कनेक्ट रह सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ये ट्विटर पर कई सारी चीजें वहां पर भी शेयर की जाती हैं जो लगता है कि आप लोगों को फायदा पहुंचा सकती है। कई बार मोटिवेशनल चीजें होती हैं तो कई बार इंफॉर्मेशनल चीजें होती हैं, तो अलग अलग तरीके से फायदा आप लोगों को पहुंचा सकती है। बाकी जब भी टाइम मिले आसपास सफाई रखिए, पानी और पेड़ पौधों को सेव कीजिए, पॉलिथीन और प्लास्टिक का बिल्कुल यूज नहीं करना है। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। तब तक के लिए जय हिंद।